हाय एवरीवन, सो मैं हूं Bhavna Batla from the Wheel Of Fortune 369 से आप सभी की tarot कार्ड रीडर। और आज हम चेकआउट करने वाले हैं कि आज शाम आपके पर्सन आपको लेकर क्या कुछ सोच रहे हैं, क्या थॉट्स उनके दिमाग में चल रहे हैं, ठीक है। लेकिन उससे पहले अगर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपके पास नोटिफिकेशन आए जब भी मैं कोई न्यू वीडियो पोस्ट करती हूँ। आप चाहते हो ना मैं आपके लिए और ऐसी वीडियोस बनाऊँ, तो फटाफट से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। और हाँ, अगर आप चाहते हो मेरा WhatsApp GROUP भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर मैं फ्री रेमेडीज और काफ़ी अपडेट्स आपको शेयर करूंगी। तो मेरे WhatsApp GROUP का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। अगर आप भी मेरी तरह tarot रीडर बनना चाहते हैं, tarot कोर्स करना चाहते हैं, तो मेरे कोर्स के लिए भी आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। अगेन मेरा नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, कमेंट में दिए गए किसी भी नंबर पर कांटेक्ट मत करिए। पर्सनल tarot सेशंस मैं नहीं लेती हूँ, तो पर्सनल tarot सेशंस के लिए भी प्लीज मैसेज मत करिए। ओके, चलिए तो आगे चलते हैं और देखते हैं आपके पर्सन क्या कुछ सोच रहे हैं आज शाम को आपके लिए। जब मैं कार्ड्स को शफल करूं तो अपने पर्सन के बारे में सोचते रहें, अपने पर्सन का नाम ले सकते हैं बार बार, ठीक है। चलिए तो देखते हैं आपके पर्सन की आज इवनिंग थॉट्स क्या हैं। एक जनरल कलेक्टिव timeless रीडिंग है। सबसे पहले चलिए टू ऑफ वैंड्स है, the world की एनर्जी है, पेज ऑफ वैंड्स है, किंग ऑफ वैंड्स है एंड थ्री ऑफ कप्स की एनर्जी है, ठीक है। And one more, seven of pentacles, beautiful. At the bottom हमारे पास है knight of cups, knight of cups, beautiful. तो आ, सबसे पहले तो मैं आपको ज़ोडिएक्स बता देती हूँ। यहाँ के ज़ोडिएक्स हैं Aries, Leo, Sagittarius and Cancer, Scorpion and Pisces, Taurus, Virgo and Capricorn. यानी ऑलमोस्ट ये सारे ज़ोडिएक साइंस हैं आपके या आपके पर्सन के हो सकते हैं, ठीक है। एंड uh, नहीं है ऑफकोर्स तो भी ये रीडिंग रेजोनेट करेगी, बट ये आज के मेन ज़ोडिएक साइंस हैं हाईलाइटेड। ओके, सो uh, सबसे पहले तो मुझे जो आज शाम के आपके पर्सन की एनर्जी दिख रही है ना, it was like जैसे वो दूर बैठे आपके बारे में सोच रहे हैं। मे बी आप लोगों के बीच में जोग्राफिकल डिस्टेंस जो होता है ना वो बहुत ज्यादा है। लाइक आप, आप और आपके पर्सन में भी आप दोनों डिफरेंट स्टेट्स में रहते हो या बहुत डिस्टेंस है आपके घर में, यानी आप कहीं और और वो पर्सन कहीं और, तो I can see a big geographical distance ठीक है, या फिर secondly may be age gap भी बहुत हो सकता है आपके और आपके पर्सन के बीच में। And here I can see जैसे आपके पर्सन दूर बैठे भी आपके बारे में सोच रहे हैं, आपको ही देखने की कोशिश कर रहे हैं, आपके बारे में जानना चाह रहे हैं, वो कहीं ना कहीं वो तड़पते हुए दिख रहे हैं आपकी ही आवाज सुनने के लिए, आपको देखने के लिए, आपके बारे में सोचते हुए दिख रहे हैं। यहाँ पर आपको बहुत ज्यादा जैसे याद कर रहे हैं आज, ठीक है, आपके साथ बिताए हुए पल, जितना मर्जी काम क्यों ना हो, मे बी आपके पर्सन शायद बहुत बिजी हैं, जितना मर्जी काम क्यों ना हो, ठीक है, अपने काम तो हैं, उन सारे रेगुलर वर्क्स को वो कर रहे हैं, लेकिन ध्यान आपकी तरफ ही है। यहाँ पर भी अगर आप इस पर्सन को देखोगे ना, इनका ध्यान इस ग्लोब की तरफ ही है, यानी जितने मर्जी उनके काम हो लेकिन ध्यान उनका आपकी तरफ ही है, फोकस उनका आपकी तरफ ही है। कहीं ना कहीं आपके पर्सन इस चीज को भी मानकर बैठे हैं जैसे आप उनकी दुनिया हो और आप जैसे ही उनकी दुनिया से जा चुके हो तो अब उनको अपनी दुनिया में अकेलापन, सूना सा लग रहा है सब कुछ, ठीक है। उनको ऐसे लग रहा है जैसे अब उनकी दुनिया में आप नहीं हो तो शायद कुछ नहीं है। बहुत डीमोटिवेटेड से फील कर रहे हैं वो, अकेलापन सा फील कर रहे हैं। यहां पर भी अगर पेज ऑफ वैंड की एनर्जी देखी जाए तो यहां पर भी आपकी तरफ ही फोकस है। किंग ऑफ वैंड की तरफ भी देखा जाए तो अपना काम यहां पर भी वो कर रहे हैं। मे बी आपके पर्सन ना अच्छे पावर के हैं, उनके फाइनेंसेस काफी अच्छे हैं, नेम फेम है, सोसाइटी में उनका अच्छा नाम है। नहीं तो आप लोगों के सेपरेशन का रीजन ना सोसाइटी भी हो सकती है। यस, हो सकता है कि सोसाइटियल रीजन की वजह से मे बी कोई थर्ड पार्टी सिचुएशन ऐसी है, uh, उनकी शायद हस्बैंड है, वाइफ है और आप एज अ थर्ड पार्टी हो, ठीक है, तो वो आपको क्योंकि सोसाइटियल रीजन की वजह से सबको मिलवा नहीं सकते, आपके साथ रिलेशनशिप को एक नाम नहीं दे पा रहे हैं, ठीक है, तो वो भी कहीं ना कहीं एक एनर्जी मुझे यहाँ पर दिख रही है, जैसे आपके साथ जो उनका रिलेशनशिप है ना, उनको वो एक नाम नहीं दे पा रहे हैं, आ, अपने पुराने रिलेशनशिप को छोड़ नहीं पा रहे हैं। यानी मे बी अगर उनकी कोई थर्ड पार्टी है, कोई हस्बैंड है, वाइफ है, गर्लफ्रेंड है, ठीक है, it's somehow कोई है अगर उनकी जिंदगी में, तो वो उसको छोड़ नहीं पा रहे हैं। The reason is society, the reason is कि लोग क्या कहेंगे, द रीजन is कि उनको उनके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसकी। नहीं तो वो थर्ड पार्टी अगर रोमांटिक पार्टी नहीं है, मे बी अगर उनका कोई फैमिली मेंबर है तो भी वो ऑफ कोर्स उनको नहीं छोड़ सकते हैं, ठीक है, ना ही उन्हें अपने जिंदगी से निकाल सकते हैं। तो it is in that energy जहां पर वो थर्ड पार्टी को अपनी जिंदगी से नहीं निकाल पा रहे हैं।
ठीक है? और थर्ड पार्टी के साथ रहते हुए उनका कनेक्शन जैसे कि थर्ड पार्टी के साथ बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, पॉजिटिव नहीं है, फाइट्स बहुत ज्यादा होती हैं, ठीक है, क्योंकि इग्नोरेंस यहाँ पर मुझे फुल दिख रही है, जैसे थर्ड पार्टी के लिए उनकी इग्नोरेंस है, ठीक है, जो भी आपके और आपके पर्सन के बीच की थर्ड पार्टी है उनके लिए उसकी बिल्कुल इग्नोरेंस है। वो शायद थर्ड पार्टी की असलियत को भी आपके पर्सन समझते हैं, थर्ड पार्टी की असलियत को भी जानते हैं कि थर्ड पार्टी कैसी है, ठीक है, और उन्होंने क्या क्या टैक्टिक्स, क्या क्या क्लेवर काम करे हैं आपको और उनको अलग करने के लिए। शायद उन्हें नफरत भी होती जा रही है थर्ड पार्टी से, और थर्ड पार्टी भी शायद इस चीज को लेकर बहुत ज्यादा परेशान है दैट कि आप वो आपके बारे में क्यों सोचते हैं ये सोचकर, क्योंकि आपके पर्सन आपके बारे में सोचते रहते हैं। आपके पर्सन को पसंद है कि वो एक जगह टिक कर बैठ जाए और सिर्फ और सिर्फ आपके बारे में सोचें, राइट right? उनके लिए ये सबसे बेस्ट है। थर्ड पार्टी के लिए बेस्ट है वो पार्टी करे, बाहर घूमने जाए अपने फ्रेंड्स के साथ, and it was like enjoying kind of thing. वो ना सिर्फ मे बी आपकी थर्ड पार्टी जो है आपके पर्सन के पैसों को यूज कर रही है, आपके पर्सन को यूज कर रही है, शायद उसे दुनिया को दिखाना है कि उन्होंने आपके पर्सन को जीत लिया है। That's what the energy of third party, ठीक है। लेकिन वो इस चीज से परेशान भी है कि उन्होंने शायद आपके पर्सन को फिजिकली तो पा लिया है, लेकिन मेंटली वो पर्सन आपके साथ ही अटैच्ड है, इमोशनली आपके पर्सन आपके साथ ही अटैच है और आपकी तरफ ही आना चाह रहे हैं, right. So that's the energy जो कि आज शाम की आपके पर्सन की दिख रही है, ठीक है, एंड आपके बारे में सोचते हुए दिख रहे हैं आपके पर्सन। सो डेफिनेटली अगर ये आपके साथ रेजोनेट करती है तो ये रीडिंग आप ही के लिए है। मुझे ज़रूर बताएं कि कितना परसेंट ये रीडिंग रेजोनेट करी है। This is all for today. Thank you, bye bye and take care.